हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का I T study team पर। तो दोस्तों, इस वीडियो में देखने वाले हैं हिंदी साहित्य प्रथम प्रश्न पत्र काव्यांश विवेचन एवं जनपदीय भाषा साहित्य। आपका इकाई एक से इकाई पाँच तक के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखेंगे हम, तो वीडियो के अंत तक बने रहें। इससे पहले इसकी मैं पार्ट फर्स्ट लाई थी, जिसमें मैंने आपको कंप्लीट इकाई एक के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस एक्सप्लेन किए थे। उनके आंसर्स भी मैंने आपको बहुत अच्छे से समझाए थे कि आपको किस प्रकार लिखना है और कैसे आपको क्वेश्चन की स्टार्टिंग करना है। तो आज मैं आपको बताऊँगी इकाई एक से इकाई पाँच तक के बीस क्वेश्चन, आपको उन्नीस से बीस क्वेश्चन बताने वाली हूँ आपको पाँचों इकाइयों के, जो कि आपको करने हैं और उनमें से आपको पेपर में देखने को मिल जाएंगे। किसी कारणवश वीडियो नहीं आ पाई थी, बहुत लेट हो गया, आप लोगों के कमेंट भी आ रहे थे तो, और तबीयत भी मेरी ठीक नहीं थी, इस कारण से थोड़ा वीडियो लेट हो गई। मैंने आपको आठ से दस दिन पहले इसका पार्ट फर्स्ट डाला था, जिसमें कि आपका अच्छा रिस्पॉन्स था, और उसमें अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो एक बार ज़रूर देख लें। उसमें मैंने बताया था कि आपको किस प्रकार क्वेश्चन की स्टार्टिंग करनी है, क्वेश्चन किस प्रकार से पूछे जाते हैं और वो एग्जामिनर आपसे अपेक्षा किस प्रकार रखता है कि आप किस प्रकार आंसर को लिखेंगे या एक्सप्लेन करेंगे। तो वो मैंने आपको कंप्लीट बताया था और कुछ क्वेश्चंस के आंसर्स मैंने आपको अच्छे से समझाए थे ताकि आपको अच्छे से आप लिख सकें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इकाई एक से पाँच तक ही करेंगे हम। आठ तारीख को आपका मेजर का, आपका अगर मेजर में हिंदी साहित्य है तो इसका प्रथम प्रश्न पत्र आपका रहेगा। आठ तारीख को पेपर है आपका, संडे को, सॉरी मंडे को, सोमवार को आपका इसका पेपर रहेगा प्रथम प्रश्न पत्र। चलिए देखते हैं इकाई एक का पहला क्वेश्चन है आपका, काव्य किसे कहते हैं? काव्य के स्वरूप एवं लक्षणों पर विचार कीजिए। काव्य क्या होता है, इसका आपको स्वरूप बताना है और इसके लक्षणों पर आपको विचार देना है। इसके बाद आपका सेकंड क्वेश्चन रहेगा, काव्य के प्रमुख तत्व बताइए। मैंने आपको अच्छे से समझाए थे काव्य, मैंने आपको टॉपिक अच्छे से समझाया था, एक इकाई हमने उसमें कंप्लीट किए था किया था। अगर आपको इकाई दो के भी आंसर समझने हैं तो आप कमेंट करें, ज़रूर कमेंट करें, उस पर भी आपको मैं वीडियो लाऊंगी। तो काव्य किसे कहते हैं मैंने आपको अच्छे से समझाया था, इसके भाव बताए थे मैंने, मतलब इसके काव्य के तत्व बताए थे बताए थे आपको, चार तत्व होते हैं काव्य के, तो वो आपने देखे थे। इसके बाद हमने इसके बाद हमने देखा था काव्य रचना के कारण आपको बताने थे, काव्य रचना के कारणों पर प्रकाश डालिए। ये तीन क्वेश्चन इकाई के बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि काव्य से संबंधित है। आपका इकाई एक पाठ्य काव्य काव्य पर ही आधारित है। काव्य किसे कहते हैं, काव्य का स्वरूप, काव्य की विशेषताएं, काव्य की तत्व और काव्य रचना के कारण पर प्रकाश डालना है आपको। ये तीन से चार क्वेश्चन आपके इकाई एक के हो जाएंगे, जो कि आपको एक से दो बार अच्छे से पढ़ लेना है और आपको हो जाएगा, याद हो जाएगा अच्छे से। बहुत ही अच्छे क्वेश्चन है। इसके बाद आपका इकाई सेकंड आता है, जिसमें हम देखेंगे रस और अलंकार, छंद। रस, छंद, अलंकार आपका इकाई दो में आ जाएगा। रस किसे कहते हैं, काव्य में रस के महत्व को प्रदर्शित करना है, मतलब जो हम कविताएं काव्य लिखते हैं उसमें रस का क्या महत्व है वो आपको बताना है। वात्सल्य एवं वीर रस को सौ उदाहरण समझाइए, मतलब उदाहरण देते हुए आपको वात्सल्य एवं वीर रस को एक्सप्लेन करना है, समझाना है। इसके बाद आ जाता है आपका अलंकार किसे कहते हैं, अलंकारों के भेद लिखिए। अलंकार किसे कहते हैं, आपको पहले उसकी परिभाषा दे देनी है, किसी कवि के अनुसार भी आपको लिखना है, इसकी डेफिनेशन लिखनी है, फिर किसी कवि के अनुसार आपको वो एक लाइन लिखनी है। इसके बाद रहेगा आपका अलंकारों के भेद आपको बताना है और उपमा और उत्प्रेक्षा अलंकारों को आपको समझाना है उदाहरण सहित। तो ये आपका हो जाएगा पूरा एक क्वेश्चन तैयार। इसके बाद आपका अगला क्वेश्चन रहेगा जो कि है निम्नलिखित मात्रिक छंदों का परिचय सउदाहरण दीजिए। मतलब आपको यहाँ पे मात्रिक छंद दिए गए हैं कुछ, जिनको आपको समझाना है, उनकी परिभाषाएं लिखनी है और उनके उदाहरण लिखने हैं, जैसे कि दोहा, सोरठा, चौपाई, कावित्य एवं सवैया छंद। तो आपको इन चारों को अच्छे से इनको एक्सप्लेन करना है, इनकी परिभाषाएं लिखनी है और इनकी उदाहरण सहित आपको समझाना है। इसके बाद आपका इकाई तीन आ जाता है। इकाई एक और दो हो चुका है हमारा। इकाई एक में हमने आपको यहाँ पे देखा है आपने जैसे कि काव्य पढ़ा था, काव्य क्या है, काव्य की स्वरूप, काव्य की विशेषताएं, काव्य के तत्व, काव्य के कारण। इसके बाद इकाई दो में हम रस, छंद और अलंकार संबंधित आपको क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। इसके बाद इकाई तीन आती है जो कि भाषा भाषा संबंधित रहेगा। तो भाषा से आप क्या समझते हैं, जनपदीय भाषा या बोली किसे कहते हैं। तो भाषा क्या होती है, आपको भाषा की एक डेफिनेशन लिखनी है और किसी कवि के अनुसार आपको ज़रूर लिखना है। एक कवि का नाम लिखकर उसके अनुसार आपको डेफिनेशन लिखना है, आपको याद करना पड़ेगा। हर एक परिभाषा अगर आपको एक्सप्लेन करना है उसमें एक आपको कवि के अनुसार आपको डेफिनेशन लिखना पड़ेगा। इसके बाद जनपदीय भाषा या बोली क्या है तो आपको बताना है इसका। इसके बाद आपका अगला क्वेश्चन आता है जो कि इकाई तीन का है, लोक भाषा प्राचीन सामर्थ्य साहित्य का सशक्त माध्यम है, स्पष्ट कीजिए। लोक भाषा प्राचीन सामर्थ्य साहित्य का सशक्त माध्यम होता है, तो इसको आपको इस लाइन को एक्सप्लेन करना है किस प्रकार है और इससे हमें क्या समझते हैं। इसके बाद बुंदेली भाषा आ जाएगा यहाँ पे। बुंदेली भाषा के क्षेत्रीय विस्तार की सीमा पर प्रकाश डालिए या बुंदेली भाषा की क्षेत्रीय भाषाएं बताइए कि बुंदेली भाषा के अंतर्गत कौन-कौन सी क्षेत्रीय भाषाएं आती हैं और बुंदेली भाषा के क्षेत्रीय विस्तार की सीमा पर प्रकाश डालना है। दोस्तों आपको क्वेश्चन समझना पड़ेगा, इनमें से एक क्वेश्चन में से किसी भी प्रकार के क्वेश्चन आपको बना के पूछा जा सकता है, तो इनके क्वेश्चन आप अच्छे से पढ़ें ध्यानपूर्वक। यहाँ पे देखिए क्वेश्चन आप देख सकते हैं, बुंदेली भाषा के क्षेत्रीय विस्तार की सीमा पर प्रकाश डालिए, इस प्रकार क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन आपको इस प्रकार भी आ सकता है कि बुंदेली भाषा की क्षेत्रीय भाषाएं कौन-कौन सी हैं, तो वो सेम सिमिलर क्वेश्चन रहेगा आपका, आपको इस एक ही क्वेश्चन एक ही आंसर आप दोनों में लिख सकते हैं। इसके बाद आपका अगला क्वेश्चन रहेगा जो कि है बोली, विभाषा और भाषा में आपको अंतर बताना है। बोली किसे कहते हैं, विभाषा क्या है और भाषा क्या है, आपको तीनों में अंतर स्पष्ट करना है, उदाहरण सहित आपको समझाना है, अच्छे से एक्सप्लेन करना है। इसके बाद आपका रहेगा भाषा के अपभ्रंश काल से आप क्या समझते हैं, तो भाषा का जो अपभ्रंश काल होता है क्या होता है, इसका क्या कह क्या क्यों होता है ये और इसका क्या कारण है, तो आइए आपको बताना है। इसके बाद इकाई चार आता है हमारा, चार आती है हमारी इकाई चार, जिसमें हम पढ़ेंगे जनकवि जगनित द्वारा रचित आल्हा खंड की काव्यगत विशेषताओं पर प्रकाश डालिए।
बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जिन कवि जगन्नाथ द्वारा आला खंड पर आपको काव्यगत विशेषता बतानी है। ईसुरी की काव्यगत विशेषताएं आपको यहाँ पे बतानी है। इसके बाद हो जाएगा लोक भाषा के संदर्भ में संतोष सिंह बुंदेला की काव्यगत विशेषताएं आपको लिखनी है। लोक भाषा के संदर्भ में आपको बताना है संतोष सिंह बुंदेला की काव्यगत विशेषताएं, तो वो आप लिख सकते हैं यहाँ पे। इकाई पाँच आती है जो कि आपकी आदिवासी साहित्य किसे कहते हैं, इसकी प्रमुख विशेषताएं बताइए। आदिवासी साहित्य क्या है, आदिवासी जन, जैसे कि हमने जनपदीय भाषा देखी थी, इस प्रकार से आदिवासी साहित्य क्या है, इसकी मुख्य विशेषताएं आपको बताना है। मध्य प्रदेश की सांस्कृतिक विरासत का भारतीय संस्कृति के संदर्भ में महत्व बताइए। मतलब मध्य प्रदेश की संस्कृति है, मध्य प्रदेश की भाषा संस्कृति है, तो उसको भारतीय संस्कृति के संदर्भ में हम क्या किस प्रकार उसे बता सकते हैं, मतलब भारत में किस प्रकार उसको उस पर एक संदर्भ में व्याख्या कर सकते हैं, वो आपको करना है। तो मध्य प्रदेश की सांस्कृतिक विरासत का भारतीय संस्कृति के संदर्भ में महत्व लिखिए। इसके बाद आपका अगला क्वेश्चन रहेगा जो कि है लोक गीत कितने प्रकार के होते हैं, लोक कथा, लोक नृत्य, लोकगीत। यहाँ पे आप ऐड कर लें, यहाँ पे लोक कथा, लोकगीत, लोक नृत्य कितने प्रकार के होते हैं, आपको तीनों पढ़ लेना, तीनों में से आपको कोई भी मिल सकता है। लोकगीत महत्वपूर्ण है, लोक नृत्य पढ़ लें, लोक कथा पढ़ लें, लोक गाथा पढ़ लें आप, इस प्रकार हो जाएगा आपका। इसके बाद अगला क्वेश्चन रहेगा जो कि शास्त्रीय संगीत का जन्मदाता कौन है। शास्त्रीय संगीत का जन्मदाता लोक संगीत ही है, तो इस पर आपको एक टिप्पणी लिखनी है, व्याख्या देना, मतलब इस पर एक विचार विमर्श आपको करना है कि शास्त्रीय संगीत का जन्मदाता संग, लोक संगीत ही है। और जी आपके थे उन्नीस क्वेश्चन यहाँ पे मैंने बताए, एक दो क्वेश्चन अगर आपको अच्छे लगे जो आप पढ़ना चाहते हैं वो भी आप पढ़ सकते हैं, वरना ये उन्नीस क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि आपके इकाई एक से इकाई पाँच तक के में से आपको पेपर में देखने को मिलेंगे। इनमें से पाँच से दस क्वेश्चन आपको हंड्रेड परसेंट पेपर में देखने को मिल जाएंगे, इनसे बाहर पेपर आपका नहीं जाने वाला है, इससे बाहर आपका पेपर नहीं जाने वाला है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ही सिलेक्टेड क्वेश्चन है जो कि मैंने आपके लिए लिए हैं। B.A 3rd year मेजर में अगर आपका सब्जेक्ट है काव्यांग विवेचन एवं जनपदीय भाषा साहित्य प्रथम प्रश्न पत्र है, इकाई एक से पाँच तक के मैंने आपको कंप्लीट क्वेश्चन करवाए। इसकी सेकंड, इसकी फर्स्ट वाली वीडियो आप जरूर देखें, आपको लिंक इसके डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, मैं आप वो आप अच्छे से देख लें। आपको इकाई एक और दो मैंने इसमें अच्छे से एक्सप्लेन किए हैं। अगर आपको बाकी के इकाई दो से पाँच तक के क्वेश्चन आंसर का आपको एक्सप्लेन समझना है आपको, और कोई सा क्वेश्चन समझ में नहीं आ रहा, आप चाहते हो मैं उसे समझाऊँ आपको, तो आप कमेंट करके ज़रूर बताएं, उस पर भी मैं वीडियो बनाऊंगी। आपका सोमवार को इसका पेपर है आठ तारीख को, जीवाजी यूनिवर्सिटी का B.A 3rd year मेजर वालों का हिंदी साहित्य का, तो वो आप कर सकते हैं। अगर आपकी और भी किसी विषय पर आपको इम्पोर्टेंट क्वेश्चन चाहिए तो वो भी आप कमेंट करके ज़रूर बताएं, और आप चैनल पर विजिट जरूर कर लें। आपको चैनल पर बहुत सारी फाउंडेशन के फाउंडेशन के सब्जेक्ट के और मेजर माइनर इलेक्टिव के आपको जो भी आपका जो भी सब्जेक्ट है उसके आप वीडियो यहाँ पे देख सकते हैं। और मैंने आपको प्रीवियस क्वेश्चन पेपर भी करवाए हैं दोस्तों, वो भी आप एक बार चेक कर लें। अगर आपको हिंदी साहित्य का प्रीवियस पेपर चाहिए जो लास्ट ईयर पेपर हुआ था वो आपको देखना है किस प्रकार पेपर आया था, कितने नंबर का आया था, किस प्रकार क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो वो भी आप कमेंट करें, शाम तक उसको उसका भी वीडियो मैं आपके लिए उपलब्ध करवा सकती हूँ। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में। और दोस्तों वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप वीडियो को शेयर जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि जो वीडियो आने वाली है उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, धन्यवाद।